ओम गणेशाय नमः। ओम श्री गुरुवे नमः। ओम नमः शिवाय। आज हम आप लोगों के लिए न्यास पर कुछ जानकारी लेकर आए हैं। प्रायः तंत्र साधना में, पूजा पाठ आदि में न्यास करने को कहा जाता है। हम में से बहुत सारे लोग इसकी आवश्यकता को नहीं समझ पाते हैं कि न्यास क्या है, क्यों करना चाहिए, क्यों आवश्यक है। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं थोड़ी सी जानकारी आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ। जब भी हम किसी साधना को करते हैं तो न्यास की चर्चा होती है और कहा गया है कि न्यास करना अति आवश्यक है। हम सब जानते हैं कि हमारा शरीर बहुत सी अशुद्धियों का केंद्र है। इससे हमारे शरीर के अंग गंदे यानी अपवित्र रहते हैं। बाहरी रूप से हम कितना भी स्नान और शुद्धि कर लें, अंदर से अशुद्धता तो बनी ही रहती है। और न्यास की प्रक्रिया में हम अपने इष्ट देवता के मंत्रों और बीजाक्षरों को शरीर के अलग-अलग भाग पर स्थापित करके उनके मंत्रों की ऊर्जा से अपने शरीर का शुद्धिकरण करते हैं। मंत्र तंत्र से संबंधित ज्ञान में ऐसा कहा गया है कि जब हम देवताओं के मंत्र आदि का उच्चारण करते हुए अपने शरीर के अंगों को स्पर्श करते हैं तो उससे संबंधित ऊर्जा वहाँ पर स्थापित हो जाती है और हमारा शरीर देवतामय हो जाता है, मंत्रमय हो जाता है। न्यास हमारे शरीर को पूजा और साधना के योग्य बनाते हैं। ज्ञानार्णव तंत्र के अनुसार न्यास का अर्थ है स्थापना करना, स्थापना। तो बाहर और भीतर के अंगों में इष्ट देवता और मंत्रों की स्थापना ही न्यास है या न्यास की विधि है। साधना क्रम में न्यास विधान को ही न्यास विद्या कहा गया है। महाकाल संहिता में कहा गया है कि इस प्रकार की सिद्धिदा विद्या दूसरी कोई नहीं है, इसीलिए इसका दूसरा नाम सिद्ध विद्या भी है। तांत्रिकों का यह सिद्धांत है कि भूत शुद्धि द्वारा हम अपने शरीर को शुद्ध करते हैं। साधक अपने शरीर का शुद्धिकरण करता है और न्यासों के द्वारा अपने शरीर को मंत्रमय बनाता है। देवताओं को आत्मा में संक्रांत कर तन्मयता से बुद्धि की प्राप्ति करता है।
न्यास के बिना जो मंत्र जप किया जाता है वह व्यर्थ हो जाता है, क्योंकि वह आसुरी प्रवृत्ति का हो जाता है। इससे भी न्यास की महत्ता सिद्ध होती है। अतः न्यास द्वारा देवता बनकर ही देवता का पूजन यजन करना चाहिए। शास्त्र में यह बात बहुत जोर देकर कही गई है कि केवल न्यास के द्वारा ही देवत्व की प्राप्ति और मंत्र सिद्धि हो जाती है। सभी पूजा साधना, महाविद्याओं, अप्सरा, यक्षिणी, गंधर्व आदि सभी की साधना में न्यास को संपन्न करना संपन्न करना अनिवार्य माना गया है और प्रत्येक पूजन की अलग अलग प्रक्रिया होती है। उसी के अनुसार न्यास में भी अंतर देखने को मिलता है। न्यास करने से साधना में आने वाले सभी विघ्नों का नाश भी होता है, क्योंकि विघ्न बाधा उत्पन्न करने वाली दुष्ट शक्तियाँ देवताओं के मंत्र से बने हुए मंत्रमय शरीर से दूर रहती है। तंत्र आदि के क्षेत्र में वैसे तो कई प्रकार के न्यास होते हैं, जैसे ऋष्यादि न्यास, कर न्यास, हृदयादि न्यास, मातृका न्यास, दिशा न्यास, ग्रह न्यास, नक्षत्र न्यास, योगिनी न्यास, पीठ न्यास, महाषोढ़ा न्यास आदि आदि। परंतु मुख्यतः तीन प्रकार के न्यास दैनिक पूजन में बहुत आवश्यक बताए गए हैं और प्रायः तीन न्यास सामान्यतः सभी साधक दैनिक पूजन में अवश्य ही करते हैं। यह तीन न्यास ऋष्यादि न्यास, कर न्यास और षडंग न्यास होता है। ऋष्यादि न्यास में हम अपने कवच, स्तोत्र या जिस मंत्र की साधना करते हैं उस मंत्र आदि से संबंधित उसके ऋषि, उसके देवता, उसका छंद, उसका बीज मंत्र, कीलक मंत्र, शक्ति मंत्र आदि को अपने शरीर के अलग अलग भागों में स्थापित करते हैं और शरीर का यह भाग निश्चित होता है, फिक्स होता है कि ऋषि का स्थान कहाँ पर है, देवता का स्थान कहाँ पर है। जानकारी के लिए यहाँ पर एक चित्र की व्यवस्था भी की गई है। जैसे इस चित्र में देखें, ऋषि का न्यास हमेशा ही सिर पर होता है, इसीलिए हम लोग ऋषय नमः से ऋषि बोलते हैं। छंद का स्थान मुख में होता है, जैसे अनुष्टुप छंद से मुखे बोलते हैं। देवता का स्थान हृदय में होता है, इसीलिए देवतायै नमः हृदय प्रायः कहा जाता है। इसी तरह से बीजाय नमः गुह्ये, शक्तये नमः पादयो, यानी बीज मंत्र का स्थान, बीज मंत्र की शक्ति का स्थान गुह्य स्थान में है और उस मंत्र कवच स्तोत्र की जो शक्ति का बीज मंत्र है उसका स्थान पैर में है और कीलकाय नमः नाभौ कहते हैं। और उस स्तोत्र या मंत्र से संबंधित जो कीलक मंत्र होते हैं उनका स्थान नाभि में होता है। तो किसी भी तंत्र में किसी भी देवता से संबंधित कवच हो, स्तोत्र हो, मंत्र का विधान हो, तो ऋष्यादि न्यास में मंत्र अलग-अलग हो सकते हैं, लेकिन उन सभी मंत्र बीज कीलक का स्थान फिक्स है और इन्हीं सभी स्थानों पर उनका न्यास किया जाता है। यानी उनकी शक्तियों को हम अपने शरीर के इन्हीं अंगों पर स्थापित करते हैं और अपने शरीर को मंत्रमय बनाते हैं। इसी प्रकार कर न्यास में हम अपने कवच, स्तोत्र, मंत्र आदि से संबंधित मंत्रों के अलग-अलग भाग, अगर जैसे कोई मंत्र लंबा होता है तो उसके छोटे-छोटे भाग को, या कभी-कभी देवी और देवताओं से संबंधित उनके बीज मंत्र के छह दीर्घ रूप को, जैसे अगर माता दुर्गा से संबंधित है और उनके बीज अक्षरों से छह दीर्घ रूप से न्यास करने को कहा गया है तो उनका बीज मंत्र ह्रीम होता है, तो ह्राम ह्रीम ह्रूम ह्रैम ह्रौम ह्रः से न्यास किया जाता है। इस तरह से इसे षड दीर्घ रूप ह्रीम मंत्र का षड दीर्घ रूप है। इन सभी मंत्रों के बीजाक्षरों को बोलते हुए हाथ की उंगली और हथेली के पूरे भाग पर एक एक करके रखते चले जाते हैं। कर न्यास यानी हमारे हाथों का न्यास, इस न्यास में हमेशा ही अंगूठा, तर्जनी, मध्यमा, अनामिका और कनिष्ठिका शब्द का प्रयोग होता है और इन्हीं उंगलियों पर मंत्र की शक्ति रखी जाती है और अंत में करतल और कर पृष्ठ का स्पर्श किया जाता है। करतल यानी जो हाथ का सफ़ेद वाला भाग है और पृष्ठ जो पीछे का भाग है जिस पर छोटे-छोटे काले-काले बाल उगे रहते हैं, जिधर से उंगलियों का नख दिखता है वह पृष्ठ भाग है, तो दोनों को स्पर्श कराया जाता है। यह भी ध्यान देने योग्य बात है कि हमारे, हमारे हाथ की पांचों उंगलियां क्रमशः पंच महाभूतों का प्रतिनिधित्व करती है। जैसे अंगूठा अग्नि का प्रतिनिधित्व करती है, उसी प्रकार तर्जनी उंगली वायु का, मध्यमा उंगली आकाश तत्व का, अनामिका उंगली पृथ्वी तत्व का और कनिष्ठा जल तत्वों का प्रतीक है।
हाथ हमारे कर्मों का भी प्रतीक है। हाथ से ही हमारे सभी कर्म संपन्न होते हैं। हमें हाथों से शुभ कर्म ही करने चाहिए जिनसे सभी का कल्याण हो। कर न्यास में हाथों की उंगलियां, अंगूठे और हथेली को दैवीय शक्ति से इसी प्रकार अभिमंत्रित करते हैं और अपने हाथों की सभी उंगलियों को मंत्रमय बनाते हैं, ताकि पूजन पाठ और मंत्र जप साधना में प्रयोग किए जाने वाले सभी वस्तुओं को हम मंत्रमय शुद्ध हाथों से छू सकें, उनका प्रयोग कर सकें। हृदयादि न्यास में हम अपने उसी कवच, उसी स्तोत्र या उसी मंत्र आदि से जो संबंधित उसके अलग-अलग भाग होते हैं या बीजाक्षर के षड दीर्घ रूप, छह लंबे लंबे रूप को शरीर के पूरे भाग हृदय, सिर, शिखा, कवच, नेत्र त्रय, तीनों नेत्र और अस्त्र पर स्थापित करते हैं। इसे षडंग न्यास भी कहते हैं क्योंकि यहाँ पर छह अंगों का न्यास है जो हृदय से प्रारंभ होता है, इसीलिए इसका नाम हृदयादि न्यास है। हृदयादि न्यास, षड अंग न्यास, अंग न्यास तीनों एक ही न्यास के अलग-अलग नाम हैं। कर न्यास उंगलियों का न्यास हो गया। ऋष्यादि न्यास जिसमें उस मंत्र स्तोत्र से संबंधित ऋषि आदि का न्यास है। तो यह तीन न्यास दैनिक साधना में अति आवश्यक माने गए हैं और यह सभी न्यास पूजन, मंत्र जप, स्तोत्र, कवच का पाठ करने के पहले किया जाता है। यह प्रायः पहले एक बार करते हैं, फिर न्यास आदि के बाद शुद्धिकरण हो जाती है शरीर की, तब देवता का ध्यान करते हैं, पूजन करते हैं और फिर ध्यान पूजन के बाद हम अपने उस मंत्र का जप करते हैं या कवच का पाठ या स्तोत्र का पाठ जो भी हम कर रहे हों उसे कंटिन्यू करते हैं। और भी अन्य प्रकार के न्यास में मातृका न्यास, इसमें जो मातृका शक्ति है, पचास मातृका वर्ण शक्ति होती है, अम आम इम इम से प्रारंभ होकर हम लम छम तक जाती है। तो इन्हीं मातृका शक्तियों को शरीर के अलग-अलग अंगों पर स्थापित किया जाता है। दिशा न्यास में दस दिशाओं में न्यास किया जाता है। ग्रह न्यास में सभी नौ ग्रहों को अपने शरीर के भिन्न अंगों पर इनको स्थापित करते हैं। नक्षत्र न्यास में जो हमारे सत्ताईस नक्षत्र हैं उन सभी नक्षत्रों की शक्तियों को उनके नाम लेकर के अपने शरीर के अंगों पर धारण करते हैं, स्थापित करते हैं। इसके अलावा जैसे पीठ न्यास, पीठ न्यास माता की जो प्रसिद्ध पीठ है, काम पीठ, जालंधर पीठ, योनि पीठ आदि, तो इन सभी पीठों का नाम लेकर के इन पीठों की शक्तियों को अपने शरीर पर धारण करते हैं, स्थापित करते हैं। इसके अलावा राशि न्यास भी होता है, जिसमें बारह राशियां हैं, उन राशियों की शक्तियों को भी शरीर पर धारण किया जाता है। योगिनी न्यास होता है, योगिनी की शक्तियों को शरीर पर स्थापन करने को योगिनी न्यास कहते हैं। इन सभी मंत्रों की शक्तियां हमारे कर्मों और विचारों को धर्म संगत कार्य करने के लिए प्रेरित करती है। तो इस प्रकार से देवता के मंत्र, पीठ, राशि, ग्रह, नक्षत्र, योगिनी आदि सभी की शक्तियों को अपने शरीर के अलग-अलग अंगों पर स्थापन करने को अलग-अलग न्यास के नाम से जाना जाता है। और हम जितना ज़्यादा न्यास करते हैं, हमारा शरीर उतना ही पवित्र और मजबूत माना जाता है। न्यास करने से हमारा शरीर मंत्रमय तो होता ही है, साथ ही साथ हमारी सोच भी सकारात्मक बनती है। और ऐसा भी कहा गया है कि न्यास करने से साधना में सुरक्षा मिलती है, क्योंकि सभी अंगों पर देवताओं के मंत्रों की शक्ति होने के कारण विघ्न बाधा उत्पन्न करने वाली शक्तियाँ ऐसे साधक से दूर ही रहती है। न्यास करने से कभी भी देवता के भयंकर रूप के दर्शन नहीं होते हैं और साधना में पूर्ण सफलता भी मिलती है। तो न्यास आदि तो करना ही चाहिए, कम से कम तीन प्रकार के न्यास दैनिक साधना में अवश्य ही कर लेने चाहिए।
अगर हमारे द्वारा बनाई गई वीडियोस पसंद आती हो तो आप इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें ताकि अन्य लोगों को भी इसका लाभ प्राप्त हो सके। धन्यवाद।